तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Rights Issue में कैसे अप्लाई करें। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आते हैं, बहुत सारे लोग Rights Issue में अप्लाई नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनको पता ही नहीं था, पता ही नहीं रहता कि Rights Issue में कैसे अप्लाई करना है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको Rights Issue में अप्लाई करना है, वो भी एग्जाम्पल के साथ। अभी पिरामल फार्मा का Rights Issue आया हुआ है तो मैं पिरामल फार्मा का एग्जाम्पल लेके आप बताता हूँ कि कैसे आपको Rights Issue में अप्लाई करना है। तो बेसिकली देखिए, Rights Issue में अप्लाई करने के दो तरीके होते हैं। पहला तो एक ऑफलाइन तरीका होता है जिसमें आप कुरियर करते हैं, जो डॉक्यूमेंट होते हैं वो आप डाउनलोड करते हैं, फिर आपको प्रिंट आउट निकालना पड़ता है, फिर उसको फिल करके आपको कंपनी की ओर भेजना पड़ता है, वो होता है ऑफलाइन तरीका। दूसरा ऑनलाइन तरीका होता है जिसमें आप नेट बैंकिंग के थ्रू आप ऑनलाइन अपना जो कंप्लीट कर सकते हैं अपना प्रोसेस और आप अप्लाई कर सकते हैं Rights Issue के अंदर। ऑफलाइन प्रोसेस में आपको याद दिला दूँ, कोविड से पहले हुआ करता था, कोविड के बाद ऑफलाइन प्रोसेस बंद हो चुका है, तो सिर्फ ऑनलाइन प्रोसेस से बचा हुआ है आपको Rights Issue में अप्लाई करने का। चलिए मैं आप स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है। मेरे पास येस बैंक का नेट बैंकिंग है तो मैं येस बैंक के नेट बैंकिंग में आपको बता रहा हूँ। आपके पास जो भी नेट बैंकिंग है आप मेरे साथ ओपन कर लीजिए। अगर आप लैपटॉप या किसी डेस्कटॉप पर आप ओपन करें तो दूसरे टैब में आप ओपन कर लीजिए और साथ में अप्लाई करते हैं। अगर आपके पास नेट बैंकिंग नहीं है, मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आपके पास नेट बैंकिंग नहीं है तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने बैंक से कांटेक्ट कीजिए, वो पाँच मिनट में आपका जो नेट बैंकिंग है वो आपको स्टार्ट कर देगा और फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई ज़्यादा लंबी बात नहीं है, आराम से आप नेट बैंकिंग आपका स्टार्ट हो सकता है। चलिए Rights Issue में कैसे अप्लाई करना है वो मैं बताता हूँ। जैसे आप अपना होम पेज खोलेंगे, नेट बैंकिंग जैसे आप ओपन करेंगे, सबसे ऊपर एक आपको सर्च बॉक्स मिलेगा। सर्च बॉक्स में आपको क्या लिखना है, सबसे उसमें लिखना है ए एस बी ए, अस्बा, या आप वहाँ पे ई भी लिख सकते हैं, ई I P O, E I P O लिख सकते हैं, या ए एस बी आप अस्बा लिख सकते हैं, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। आपको कहीं और जाने की कोई जरूरत नहीं है, कहाँ होम पे जाए, अकाउंट में जाए, I P O में जाए, कुछ नहीं। सर्च बॉक्स में बस आपको यही डालना है। सबके लिए सेम प्रोसीजर है, जिसका भी जो नेट बैंकिंग है, एच डी एफ सी हो, कोटक हो, आई सी आई सी हो, एक्सिस हो, कुछ भी हो, या एस बी आई हो, आपको बस सर्च बॉक्स में डालना है अस्बा। जैसे ही आप डालेंगे वहाँ पे आएगा भी ई I P O detail, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे, एक सेबी का जो गाइडलाइन होता है वो आपको आ जाएगा, उसको कुछ इग्नोर करना है, आपको ओके कर देना है उसको। जैसे ही ओके करेंगे आपको एक डाटा आ जाएगा, पूरा सीट आ जाएगा जिसमें आपको दिखेगा कि कौन सा I P O अभी ओपन हुआ हुआ है और कौन सा Rights Issue अभी ओपन होता हुआ देखने को मिला है। तो अभी देखेंगे आप तो अभी 18 यानी 17 अगस्त, 17 अगस्त तक आईपीओ कौन सा खुला हुआ है, पिरामल फार्मा का। आज से आईपीओ ओपन हो चुका है 8 तारीख से। तो मैं पिरामल फार्मा के एग्जांपल लेके बता रहा हूँ। अगर आपके पास दूसरा भी अगर शेयर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका नाम वहाँ पर दिखेगा। आप, आप सेम टू सेम जो मैं स्टेप बता रहा हूँ वैसा ही आपको कंप्लीट करना है। तो मैं पिरामल फार्मा का कर रहा हूँ, तो पिरामल फार्मा पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा उसके नीचे जो दो ऑप्शन आएगा, एक होगा अप्लाई नाउ, दूसरा होगा व्यू प्रोस्पेक्ट। तो व्यू प्रोस्पेक्ट पे आप क्लिक करेंगे तो उस पर आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी जो कंपनी के द्वारा इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं वही दिया हुआ है, तो उसमें कुछ नहीं है। आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे एक फिर से गाइडलाइन आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, उसको आपको ओके कर देना है क्योंकि वहाँ पे लिखा रहेगा कि सत्रह फरवरी तक ये सेबी का जो गाइडलाइन होता है वो सब है, तो कुछ नहीं करना है, ओके कर देना है।
जैसे ही ओके करेंगे तो आपको एक और नोटिफिकेशन आएगा और उसमें बताया जाएगा कि आपको पहले रजिस्टर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करते हैं, उसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए रजिस्टर अप्लीकेंट। जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक नया आपको डैशबोर्ड खुल जाएगा जिसमें आपको कुछ डिटेल मांगी जाएगी, आपको उसको फिल करना है। आपका अकाउंट जो है वो आपको वैसा ही रहेगा, आपको कुछ छेड़खानी नहीं करनी है उसमें। इन्वेस्टर निकनेम मांगेगा, निकनेम में आपको कुछ भी डाल देना है। आपका जो नाम है राजू, श्याम, मोहन, सोहन, कुछ भी है वो भी डाल दीजिए आप। पैन कार्ड आपका कुछ आप चेंज नहीं कर सकते, इन्वेस्टर नेम चेंज नहीं कर सकते, ईमेल आईडी चेंज नहीं कर सकते, मोबाइल नंबर चेंज नहीं कर सकते। तो नीचे जब आएंगे तो नीचे आपको एक ऑप्शन और दिखेगा, डिपोजिटरी नेम। तो डिपोजिटरी नेम में क्या करना है, आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, एक तो एन एस डी एल, दूसरा सी डी एस एल। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा सी डी एस एल पे आप क्लिक कीजिए। सी डी एस एल पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे फिर आपसे मांगेगा कि आपका डीमैट अकाउंट आपको देना पड़ेगा। सोलह डिजिट जो डीमैट अकाउंट होता है वो आप दे दीजिए वहाँ पे, कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि आपके डीमैट अकाउंट में ही आपके शेयर आने हैं, तो आपको डीमैट अकाउंट दे दीजिए। आप अपने प्रोफाइल पे जाके डीमैट अकाउंट के प्रोफाइल पे जाके आप चेक कर सकते हैं, आपका डीमैट अकाउंट मिल जाएगा। जैसे ही आप उस पर नेक्स्ट करेंगे फिर आपको एक कंफर्मेशन आएगा, जो होता है ना वेरिफिकेशन होता है, वो आ गया कि आपने ये ये चीज़ डाला हुआ है, ये सब चीज़ सही है क्या। अगर सही है तो कंफर्म कर दीजिए, अगर कुछ आपको छेड़खानी करनी है तो एडिट कर दीजिए। तो मेरे हिसाब से सारा कुछ सही है तो मैं कंफर्म यहाँ पे कर देता हूँ। अगर आपको लगता है कुछ गलत है तो आप एडिट करके फिर से आप सही कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने कंफर्म कर दिया। जैसे ही मैं कंफर्म करूँगा फिर मुझे मेरे मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, जो एक वेरिफिकेशन जो होता है ऑब्वियस कंपनी बैंक की तरफ से, तो वो वेरिफिकेशन होगा। प्रोसेस मुझे कर देना है, ओ टी पी की डाल के प्रोसेस प्रोसीड कर देना है। जैसे ही प्रोसीड करूँगा मेरा जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है। तो अब यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, आपका एप्लीकेशन अप्रूव हो चुका है। अब आपको पेमेंट करना है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन बस करने से ही तो आपका ये Rights Issue सक्सेसफुल नहीं हो जाएगा ना, आपको पेमेंट भी तो करना पड़ेगा। तो आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया, आप वहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा अप्लाई फॉर आईपीओ नाउ। तो आप कहेंगे कि आई आईपीओ तो नहीं कर रहे, Rights Issue कर रहे हैं। तो हालांकि बैंक्स के सेक्शन में आईपीओ Rights Issue एक ही जगह पे आता है, तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं। आप वहाँ पे क्लिक कीजिए अप्लाई फॉर आईपीओ नाउ। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके नीचे एक पूरा होम पेज आ जाएगा। इस होम पेज में आपको सबसे पहले मांगे जाएगा कंपनी नेम। तो कंपनी नेम पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पे कंपनी नेम में एक नाम दिखेगा, जो सारे नाम रहेंगे, जो जो कंपनी चल रही है अभी Rights Issue का सारा नाम रहेगा। तो आप जो आपको दिखेगा, मेरे हिसाब से मेरे पास पिरामल फार्मा का है तो मैं पिरामल फार्मा डाल दूंगा तो वो वहाँ पे आ जाएगा। दूसरा इन्वेस्टर कैटेगरी रहेगा तो उसमें आप कुछ भी डाल दीजिए, वो गेटवे है, वो कोई बड़ी बात नहीं है, आप चार पांच गेटवे है उसमें से कोई भी गेटवे आप डाल दीजिए, वो अप्रूव हो जाएगा। नीचे आपका मिनिमम क्वांटिटी रहेगा, मिनिमम अमाउंट रहेगा, ये सारी चीज़ रहेगा, कुछ छेड़खानी नहीं करनी है। अकाउंट नंबर भी, भी छेड़खानी नहीं करनी है, वो ऑलरेडी फिक्स रहेगा। नीचे आएंगे तो सबसे आप, आपका रहेगा सेलेक्ट अप्लीकेंट, जो अभी आपने रजिस्टर किया है एप्लीकेशन, जो आपने अभी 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 रजिस्टर किया है, वही जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका वहाँ पे दिखेगा, आप उसको सेलेक्ट कर दीजिए, नीचे कंफर्म कर दीजिए और नेक्स्ट कर दीजिए। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो फिर आपका बिड डिटेल आ जाएगा, जो आपको बिड आपको करना है, Rights Issue के लिए बिड भी तो करना रहता है ना, तो बिड डिटेल आ जाएगा।
तो बिड डिटेल में जैसे ही आप जाएंगे तो आपको दिखेगा कि ये सारा चीज़ जो यहाँ पे दिया हुआ है, पूरा बिड प्राइस, बिड, ये सारा कुछ आपको सेम रहेगा, चेंज आपको नहीं करना है, कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है, आपको नेक्स्ट कर देना है। मतलब इंटर बिड में आपको बस बिड नंबर डालना है कि कितना आपको बिड देना है, कितना रुपये का बिड है, क्या है नहीं है, नंबर ऑफ शेयर जो आपको डालना है वो आप डाल दीजिए। उसके बाद आप नेक्स्ट कर दीजिए। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो आपका जो वेरिफिकेशन होता है वो हो जाएगा। मेरे पास हालांकि उतने पैसे नहीं है मेरे अकाउंट में, डेढ़ सौ रुपये ही है। अब मैं एक सौ शेयर के लिए Rights Issue Apply कर रहा हूँ जो कि इक्यासी सौ रुपये होते हैं, तो उतने नहीं है। तो वो बोला कि आपके पास पैसे नहीं है तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो आपको आगे बढ़ना भी नहीं है। आपको जिनके पास ये है, जैसे ही आप वो नेक्स्ट करेंगे तो आपका वेरिफिकेशन जाएगा, ओ टी पी जाएगा आपके मोबाइल पर कि इतना रुपये आपके अकाउंट से कटने वाला है। अप्रूव कर दीजिए। जैसे ही अप्रूव करेंगे एक कन्फर्मेशन आएगा कि सक्सेसफुली आपका कन्फर्मेशन हो चुका है, ओके कर दीजिए। और फिर आपका Rights Issue जो है वो सक्सेसफुली अप्रूव हो जाएगा। तो बस इतना ही करना है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। मैक्सिमम मैक्सिमम अगर आप नए हैं तो आपको पंद्रह मिनट के आसपास लगेंगे ये सारी चीज़ प्रोसेस कंप्लीट करने में। तो टेंशन वाली बात नहीं है, बहुत ईजी प्रोसेस है। पंद्रह मिनट में मेरे हिसाब से कुछ प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। फिर भी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो Comment Box में आप ज़रूर पूछिएगा, मैं ज़रूर हेल्प करने की कोशिश करूँगा। लेकिन मेरे हिसाब से ईजी प्रोसेस है, अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो Comment Box में पूछिए, मैं ज़रूर हेल्प करने की कोशिश करूँगा। तो बस अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि मेहनत लगी है वीडियो बनाने में। तो एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो बस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।